नमस्कार, आप देख रहे हैं News World India और मैं हूं आपके साथ सुभाष कौट। आज हम बात करेंगे Uttarakhand के उस कद्दावर नेता की जो पिछले एक सप्ताह से दिल्ली में डेरे डाले बने थे। डेरा इसलिए कि शायद उनकी कांग्रेस में फिर वापसी करा दी जाए, क्योंकि पिछले दिनों उन्हें भाजपा ने अपनी पार्टी से निष्कासित कर दिया था। जी हां, हम बात कर रहे हैं हरक सिंह रावत की। हरक सिंह रावत पिछले एक सप्ताह से दिल्ली में ही थे और इंतज़ार कर रहे थे कि कब उनको कांग्रेस अपने पाले में वापस लेगी, और आज कांग्रेस ने उन्हें अपने पाले में तो ले लिया, लेकिन तरीका बहुत अलग था। वो इसलिए क्योंकि कांग्रेस जब भी अपनी पार्टी में किसी बड़े नेता को या फिर कहा जा सकता है बीजेपी से आए हुए नेता को बेहतर तरीके से शामिल कराती हैं, मीडिया बुलाई जाती हैं, मालाएं पहनाई जाती हैं, पटके पहनाए जाते हैं, लेकिन Uttarakhand के इतने बड़े नेता, जी हाँ, बहुत बड़े नेता हरक सिंह रावत को कांग्रेस ने ना मीडिया के ज़रिए ना किसी और ज़रिए ज्वाइन कराया, बल्कि एक बंद कमरे में उनकी ज्वाइनिंग की गई, खुद ही नेताओं द्वारा फ़ोटो खींची गई और मीडिया में भेजी गई। तो ये साफ है कि हरक सिंह रावत इस बार अपनी शर्तों पर नहीं बल्कि कांग्रेस की शर्तों पर कांग्रेस में शामिल कराए गए हैं। वो नेता जो अपनी शर्तों पर हमेशा से कायम रहता था, वो नेता जो अपनी शर्तों को मनाने के लिए प्रेशर पॉलिटिक्स करता था, वो नेता जो अपनी बातों को पूरा कराने के लिए दल बल की राजनीति करता था, उस नेता को पिछले एक हफ्ते से कांग्रेस के हरीश रावत ने दिल्ली में बिठाकर रखा और आज चुपके से उनको कांग्रेस में शामिल कर लिया। लेकिन बड़ी चीज़ ये है कि कांग्रेस किसी को भी यदि अपनी पार्टी में शामिल करती है, चाहे वो जिला स्तर का नेता ही क्यों ना हो, तो उसके लिए भव्य स्वागत कार्यक्रम किया जाता है, भव्य तरीके से उसका स्वागत किया जाता है। पूर्व में जिस तरीके से यशपाल आर्य की ज्वाइनिंग हुई तो दिल्ली की कांग्रेस पार्टी ऑफिस में बेहतर तरीके से, बढ़िया तरीके से उनकी ज्वाइनिंग कराई गई थी। लेकिन आज जिस तरीके से हरक सिंह रावत की ज्वाइनिंग कांग्रेस में कराई गई, उससे ये तो साफ लगता है कि कहीं ना कहीं हरक सिंह रावत पर दबाव बनाया गया है और हरक सिंह रावत की जो मांगे थी वो ना मनवा कर पार्टी ने अपनी मांगों पर, अपनी शर्तों पर उन्हें पार्टी में शामिल किया है। लेकिन बड़ी चीज़ ये भी है, क्या हरक सिंह रावत इस बार विधानसभा का चुनाव लड़ेंगे? ये सवाल इसलिए भी बनता है क्योंकि जैसे कि मैंने कहा, पार्टी ने अपनी शर्तों पर उन्हें कांग्रेस में शामिल कराया है। तो ये बिल्कुल साफ है कि कांग्रेस नहीं चाहती कि हरक सिंह रावत को इस बार विधानसभा का चुनाव लड़ाया जाए, और यदि लड़ाया जाता है तो वो जानते हैं वो जीत गए, और सरकार बन गई तो उन्हें मंत्री बनाना अनिवार्य हो जाएगा और वो नहीं चाहते कि फिर एक बार प्रेशर पॉलिटिक्स वो कांग्रेस में करते हुए नजर आए। तो इसलिए से ये बातें भी सामने निकल कर आ रही हैं कि हरक सिंह रावत शायद इस बार का विधानसभा चुनाव नहीं लड़ेंगे। खैर, ये हुई हरक सिंह की ज्वाइनिंग की बात। अब बात कर लेते हैं हरक सिंह के कांग्रेस में शामिल होने के बाद कांग्रेस के कई कद्दावर नेता, कई सीनियर लीडर्स, कई बड़े कार्यकर्ता जो पिछले लंबे समय से कांग्रेस का झंडा उठा रहे थे, वो खफा हो गए हैं, वो पार्टी से नाराज़ हो गए हैं। ये भी कहा जा रहा है वो पार्टी के खिलाफ बगावत कर सकते हैं। हालांकि उनको भी मनाने की कोशिश पार्टी ज़रूर करेगी, लेकिन बड़ा सवाल ये है कि आखिरकार इस बार हरक सिंह रावत किस विधानसभा सीट से चुनाव लड़ेंगे या नहीं, या फिर पार्टी उनको विधानसभा चुनाव ही नहीं लड़ाती। लेकिन इतना ज़रूर है कि हरक सिंह रावत की कांग्रेस में शामिल होने के बाद स्थितियां कांग्रेस की और बदलती हुई नजर आएंगी और 2022 का विधानसभा चुनाव इस बार कई मायनों में बहुत अलग आपको देखने को मिल सकता है। आगे भी ऐसी जानकारी हम आपको देते रहेंगे। तब तक के लिए बने रहिए News World India के साथ। नमस्कार।